कि नमस्ति सब्सक्राइब असलाम वालेकुम उम्मीद का त्यासलों खेरेश से होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे तो आज यह हमारी वीडियो में हम देखने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने एक लडाकू ड्रोन बनाया है इस वीडियो के टाइटल में ही मेंशन किया गया जी हाँ दोस्तों बड़ी ख़वर निकल कर सामनी आ रही है युद के मैदान में ड्रोन की तबाही देख हर देश ड्रोन की छेतर में बनना चाता है ताकदवर तुर्की के ड्रोन पूरी दुनिया को कर दिया है रान इसी बीच पाकिस्तान भी ड्रोन छेतर में की एंट्री बनाया पहरा लड़ा को ड्रोन क्या बोले पाकिस्तान जानेंगे क्या है पूरा मामला वहीं आगली ख़वर में आपको बताएंगे कतर फीफा वर्ल्ड कप के उद्गहटन समारों के दोरान एर्दोगान और सीसी पहली बार मिले देशकों से हैं कट्टर दुश्मन इसी के करके विस्तार से बताएंगे तो आप मेरे साथ इस वीडियो के आखर तक बने रगिए तो बिना टैम लेते हुए बात करते हैं खबरों की जिहां दोस्तों जब से तुर्की के ड्रोन युद के मैदान में जिस तरह से परदशन की है उससे पूर दुनिया है और अब युद देश इसमें काम्याव हुए हैं लेकिन इसमें हर देश काम्याव नहीं हो पाते इस बीच खबर है कि पाकिस्तान भी लड़ा को ड्रोन के छेतर में उंची छलांग लगाई है रिपोर्ट्स के मताबिक लंबे समय से पाकिस्तान के पास ऐसे ड्रोन थे जो सिर्फ निगरान करने के लिए इस्तिमाल होते थे लेकिन अब पाकिस्तान के हत्यार निर्माता कमपनियों ने कराची में जारी हत्यारों की परदशनी में पहली बार ऐसे ड्रोन पेश की हैं जिनका इस्तिमाल हमला करने के लिए किया जा सकते हैं कराची में हत्यारों की परदशनी चार साल बा यानि जासूसी के लिए खूफिया ड्रोन बनाने की शुरुवात के साथ रखा था निगराने के लिए इस्तिमाल होने वाले ये ड्रोन इससे पहले हुई हत्यारों की परदशी में नजर आते थे पाकिस्तान सरकार की कंपनी Global Industrial and Defense Solutions के CEO असद कमाल बताते हैं कि पाकिस्तान सरकार के तरफ से उन्हें साफ कहा गया था कि जिन तक्निकों के लिए पाकिस्तान विदेश पर निर्वर है उन्हें धिरे धिरे पाकिस्तान में विक्सीत करना चाहिए इससे विदेशी मुद्रा को बचाया जा सकेगा आईडियाज की जो अठारे में आखरी परदर्शनी हुई थी उसमें बराक नाम का सर्विसरान ड्रोन दुन्या के सामने पेश किया गया था इसका काम सिर्फ वीडियो बनाना और हाई रेजोलिशन तस्विरे लेना था असद कमाल बताते हैं कि इसके बाद हमने अपने अगले मनसुबे पर काम शुरू किया हमारी सेना कीवी ये जरूर थी कि ना सिर्फ वो टार्गेट को देख सके घेराओ कर सके और अगर चाहे तो उसको तवावी कर सके इसके बाद हमने रिसर्च की और शहपर टू ड्रोन पर काम किया असद कमाल बताते हैं कि जब आप कोई तकनेक असंबल करते हैं या दूसरे देश चे हासल करते हैं और कुछ देनों के बाद वो देश आपको तकनेक देना बंद कर दे तो आपका प्रोडेक्ट अधूरा रह जाता है और फिर ना आप इसे खुद इस्तिमाल कर सकते हैं और ना ही बरामद कर सकते हैं लहाजा इसे ड्रोन के बुन्यादी तकनेक को पाकिस्तान में ही बनाया गया है पाकिस्तान के कराची में हुए हत्यारों के परदशिनी में तीनों सेनाओं के परमखों ने हिस्सा लिया पाकिस्तान का इस समय फलेग शिप ड्रोन शाहपर 2 है जो अब पाकिस्तान की सेना, नौ सेना और वायू सेना में शामल हो चुका है सरकार इसे परदशीने में पेश करके दूसरे देशों को भी बेचने की खुआश रखती है असद कमाल बताते हैं कि शहपर 2 एक हजार किलो मिटर तक उरान भर सकते हैं और अपने निशाने को भेद सकते हैं ये ड्रोन स्रेलायटे से संपर्क कर सकते हैं दिन हो या रात किसी भी अव्यान में काम्याव है ये ड्रोन अपने निशाने को लेजर से लॉक करते हैं और फिर मिसाल से उसे निशाना बनाते हैं शहपर 2 120 नोटस तक की रफ्तार से उरान भर सकते हैं इसकी टेक ओफ रफ्तार 80 नोटस से लेकर 85 नोटस तक है इसकी कुरूज रफ्तार भी 85 नोटस होती है इसका रेडियस लगवग 1050 किलोमेटर और डाटा लिंग रेंज 300 किलोमेटर है ये लड़ा को ड्रोन उरान के दोरान अपने इंजन को दोबाला इस्टार्ट कर सकने की सक्षमताव रखता है आपको बदा दे कि पाकिस्तान तुर्की से टीबीटू बेराकटा ड्रोन भी खरीदे चुके हैं जिसे एक प्रेड में देखा गया था जिसके बाद भरते मीडिया में इसकी काफी चर्चाय भी हुई थी आपको बदा दे कि तुर्की की ड्रोन बाजार में तहलका मचा रखा है जिस ड्रोन का मुकाबला कोई भी देश करने में सक्षम नहीं है क्योंकि ये ड्रोन बेहत कम कीमत पर बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली है और दुनिया को कम कीमत पर बेहतर ड्रोन की जरूरत भी है और पच्छी में देशों के फाइटर जेर्स हर देश नहीं खरीदे सकते क्योंकि इनकी कीमत बहुत ही ज्यादा है इसी के साथ आपको बढ़ा दें कि जी हाँ दोस्तों तुर्की के राशबदी रजब तयव अर्दोगान और उनके मिसर के समकष अब्दल फताह अलसीसी रविवार को कतर में विश्वकप के उदगाटन समारों के दोरान पहली बार मिले दोनों नेताओं को टूनामेंट के पहले मैचस से पहले दोहा के बाहर इलाके अलखोर में अलबेत इस्टीडियम के किनारे कतर के अमीर तमीम बिन हमद अल्थाने के मौजूदगी में हाथ मिलाते वोई देखा गया था अंकारा और काहिरा के बीच सनमन्द लगवग एक दर्शक से तूट गए हैं तुर्की ने 2013 के सेन्य तक्ताप्लाट के बाद सीसी को मिसर के वैदनेता के रूप में मानियता देने से इनकार कर दिया जिसने देश के पहले लोक्तांतरे के रूप से निर्वाचित राशवदी मुहम्मद मुर्सी को हटा दिया फरवरी 2019 में एर्दोगान ने कहा कि वो सीसी से तब तक नहीं मिलेंगे जब तक कि मिसर के राजनेते कैदियों को रिहा नहीं कर दिया जाता मानो अदिकार समू का कहना है कि मिसर में 65,000 राजनेते कैदिये तुर्की के राशवदी ने उस समय कहा मैं ऐसे वक्ती से कभी नहीं मिलूँगा सबसे पहले उसे सवी कैदियों को सामानिय माफिक के साथ रिहा करने के ज़रूरत है जब तक वो उन लोगों को रिहा नहीं करते हम सीसी से नहीं मिल सकते मिलिश्ट आई ने इस सफ़ता के शुरुवात में रिपोर्ट दी थी कि एरदोगान ने संकेत दिया था कि वो अगले साल घरलूर राशवदी और सनसदिये चुनाओं के बाद मिसर और सिरिया के साथ सरमंदों को नए सिरे से आरंब कर सकते हैं दरसल सीसी और एरदोगान के साथ कतर में उदगाटन समारों में मद्यपूरों के कई नेता उपस्तित थी जिन में जोड़न के राज़ा अब्दुल्ला दिविती सौधिरफ के करौन प्रेन से मुहमद बिन सलमान अलजेरिया के राशवदी अब्दुल मेजेद तिबोने और फिलिस्तिनी राशवदी महमूद अब्बास शामिल थे कवी दोहा के कटर दुश्मन रहे मुहमद बिन सलमान जिनों ने 2017 से 2020 के बीच अपने खारी परोसी देश के आर्थिक और राजनेतिक नाके बंदी का नेत्रत किया था फीफा अधियक्ष गियानी इन्फिंटिनो के बगल में बैठे मुस्कुराते और तालीब बजाते दीखे सौधी के वास्तवे के शासक को दिन की शुरुवात में कतरी रंग का स्कॉर्फ पहने देखा गया था मेजबान कतर और एकवाडोर के बीच उद्गहटर मैंचिस से पहले परदशन करने वाले सितारों में कतर अलकुबैसी के साथ साथ दक्चिन कोडिये बॉइ बैंड बीटियस के सदर से जंग कूग भी शामिल थे अमेरिकी अभी नेता मारगन फिरीमैन ने विकलांग कतरी इंफुल एंसर घनीम अलमुफता के साथ एकता और वीवाजन पर कावु पाने का संदेश भी दिया दरसल कतर वोल्ड कप 2022 के पहले मुकाबले में एकवाडूर ने मेजबान कतर को टू मैनेस जिरो से हरा दिये हैं इस जीत के साथ ही एकवाडूर ने तीन अंक अरजीत कर लिये हैं इसी के साथ आपको बैदा देए की जिहां दोस्तों उत्तर कोडिया के विदेश मंतरी चोसन एंटोनियो गुटरेस के आलोचना की हुई ने गुटरेस को अमरिका के कटपुदली भी करार दिया गुटरेस ने शुक्रवार को उत्तर कोडिया के ICBM परिक्षर की करी निंदा करते हुए एक बयान जारी किया था और उससे किसी भी भरकाव कारवाई को तुरंत रोकने का अपना एहवान दोहराया था उत्तर कुडिया की सरकारी मीडिया ने विदेश मंत्री चोसन हुई के हवाले से एक बयान में कहा मैं अकसर सनुक्त राश्ट महा सचीव को अमरिका के वाइट हाउस या विदेश मंत्राले का एक सदस्य पाता हूँ उन्होंने कहा इस तत्ये पर अपना गहरा खेद व्यक्त करता हूँ कि सनुक्त राश्ट महा सचीव ने सनुक्त राश्ट चार्टर के उदेश एवन सिधानतों और सवी मामलों में निस्पक्षता एवन समानता बनाया रखने के आपने उचीत मिशन को दरकिनार करते हुए बेहद निंदनिया रवय या अपनाया है हुई ने आरोप लगाया कि गुटरेस ने सनुक्त राश्ट सुरक्षा परिशद में उत्तर कूरिया के ICBM परिक्षन की निंदा करते समय अमेरिका और उसके सहयोग्यों की कारवाई को नजर अन्दाज किया उन्होंने कहा ये सफ़श रूप से दर्शाता ह है कि वो अमेरिका के कटपुतली है सनुक्त राश्ट सुरक्षा परिशद ने जापान के अनुरोद पर उत्तर कूरिया के ICBM परिक्षन पर सुमवार सुबह एक एमर्जनसी बैठक बोलाई है हाला कि अवी ये साफ नहीं है कि इस बैठक में उत्तर कूरिया पर नए आर्थ साथ में करा विरोद किया था जी सेवन समों के सदल से देशों के शिर्स राजनायकों ने रविवार को एक सनुक्त बयान जारी करें उत्तर कूरिया मिसाल परिशन के जवाब में सनुक्त राश्य सुरक्षा परिशद द्वारा करे कदम उठाने का अहवान किया था तो दोस अपनी जन्दा को अपने देश देश को अपने मुल्ouble को प्रक्ट्अ कर सके और यहीं वह में कि इंके बाद में जिन को मेशनी के बाद में वहां के सेुल अपने अपको बहुती में ज्ञादे हुआ नकी कोन्रीया इंके ससु Лश्य नाश्यने की सुछे रोगर मे वहां ON प्रोटेक्शन के लिए कुछ कर रही हैं अदर्वाइस हमेशा वैसे तो सिटिजन्स जो होते हैं वह हमेशा कंप्रेंट करते ही रहते हैं कि हमारी कुछ नहीं कर दी हम लोग जैसे पहले देश आज हैं कुछ डेवलेपन नहीं हुआ लेकिन गवर्मेंट कभी खाली नहीं बै अगर कि दूसरी गुष् Solar magari में करेंज करती है जच्छ केन दूसरी बहीं हमारे झाल तो टो rewards के लिए कव्वल पर ती मिद्वाएं चलती है उनकी बैताटन केलें अच्छा है और वो सब कुछ अरेंज करती है तो इस टाइम पर मैं कहुंगी कि पाकिसानी इसको भी बहुत जादा प्राउड फिल हुआ होगा जब उन्हें देखा होगी जो उनके यहां पर लडाकू ड्रॉन लॉंच हुआ है तो आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक शे कर दिजिगा बबाई